हेलो स्टूडेंट्स, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज हम अपना नया लेक्चर कक्षा बारह भौतिक विज्ञान का जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट की सीरीज बनाई जा रही है उसका नेक्स्ट जो डेरिवेशन है वह है समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता। और ये बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस जो चैप्टर से, जो विद्युत धारिता चैप्टर है ये, इस चैप्टर से एक न्यूमेरिकल और एक डेरिवेशन या डेफिनेशन हमेशा हर बार बोर्ड परीक्षा में पूछी जाती है। तो हम आगे देखते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, डेरिवेशन को कंप्लीट करेंगे, फिर इसके बाद हम न्यूमेरिकल को सॉल्व करेंगे। तो इसमें क्या है कि समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता, इसमें दो प्लेटें होती हैं, इसमें दो प्लेटें होती हैं और दोनों एक दूसरे के क्या होती हैं, समांतर रखी होती हैं। ये दोनों प्लेटें एक दूसरे के समांतर रखती है, रखी होती हैं। इनका एरिया कितना है, ए। एक प्लेट पर हम धनावेश जब देंगे आवेश स्रोत के द्वारा, किसके द्वारा, आवेश स्रोत के द्वारा, तो दूसरी प्लेट पर प्रेरण के कारण ऋणावेश आ जाता है, ठीक है। और आवेश कितना दिया जा रहा है, क्यू, और इस पर कितना आवेश फिर उत्पन्न होगा, माइनस का क्यू। तो प्रेरण क्या होती है, प्रेरण एक ऐसी घटना होती है, इसमें एक आ, एक प्लेट को हम आवेश देते हैं जो कि कहलाती है आवेशित प्लेट। उसके समीप जब हम कोई दूसरी उदासीन प्लेट, उदासीन प्लेट मतलब जितना उसके पास धनावेश है उतना ही ऋणावेश है, इसे लेकर के जाते हैं तो ये वाला प्लस इस वाले प्लेट के माइनस को अपनी ओर आकर्षित कर लेगा और प्लस को क्या कर देगा, दूर कर देगा। और उस प्लस को हम क्या करेंगे, पृथ्वी से जोड़ देंगे और पृथ्वी से इलेक्ट्रॉन निकल करके इस धनावेश को, इसके धनावेश को ख़त्म कर देंगे, जिससे इस प्लेट की जो विभव है वो कम हो जाएगी और इससे इसकी धारिता क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। और अंदर का माध्यम कैसा है, परावैद्युत, एक प्लस है दूसरा माइनस है, तो इसलिए हम इसमें एक परावैद्युत पदार्थ रख देंगे जिससे ये दोनों आपस में चिपके ना। तो इसके लिए हमने एक डेरिवेशन पढ़ा था कि जब दो प्लेटें एक धनावेशित दूसरी ऋणावेशित एक दूसरे के बहुत समीप रखी जाती तो उनके मध्य जो वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है, यानी प्लेटों के मध्य उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत क्षेत्र की दिशा क्या होती है? प्लस से माइनस की ओर ये वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा। और इन प्लेटों के बीच की जो दूरी है वो कितनी मान लेंगे हम? स्मॉल डी है। तो स्टेटमेंट में क्या लिखेंगे? माना दो प्लेटें, एक प्लेट ए है, दूसरी हम मान लेंगे बी है। प्लेट ए का सम, मतलब हम आप प्लस क्यों आवेश देते हैं, इसका मतलब आवेश स्रोत से जोड़ते हैं, और जो दूसरी प्लेट होती है उसको हम पृथ्वी से जोड़ते हैं और जिस पर ऋणावेश होता है। दोनों एक दूसरे से डी दूरी पर समांतर क्रम में रखी जाती हैं। दोनों का क्षेत्रफल क्या है? समान है। और इन दोनों के बीच का जो माध्यम है वो परावैद्युत माध्यम है। परावैद्युत माध्यम इसमें से आवेश तो नहीं जा पाएगा या विद्युत धारा जो होती है वो एक नहीं जा पाती, लेकिन उसका प्रभाव जा सकता है। जैसे ले सकते हैं मोम, अभ्रक और जो कागज़ होते हैं ये सभी चीज़ें, प्लास्टिक और के इसका परावैद्युतांक है, उसका मान है। तो प्लेटों के मध्य जो वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है उसका सूत्र हमने पढ़ा था E is equals to sigma upon two epsilon naught जो होता है वो एक प्लेट के कारण होता है। इसमें दो प्लेटों के बीच के बारे में पढ़ रहे हैं तो दोनों के जो वैद्युत क्षेत्र होते हैं, चाहे वो प्लस का हो चाहे वो माइनस का हो, वो एक प्लेट का वैद्युत क्षेत्र हमेशा sigma upon two epsilon naught ही रहता है। लेकिन दो प्लेट के बीच निकाल रहे हैं तो दोनों के जुड़ जाएंगे आपस में, वैद्युत क्षेत्र समान दिशा में, तो इसलिए sigma upon epsilon naught into बीच का माध्यम कितना है, के, तो के माध्यम है, तो इसलिए के परावैद्युतांक जोड़ देते हैं। अब हमको क्या निकालना है, इस वैद्युत क्षेत्र से हम निकालेंगे विभव, और उस विभव का मान हम इस सूत्र में रख करके धारिता निकालेंगे। तो जो विभव है यानी V is equals to कितना पढ़ा था, V is equals D, इससे हम विभव प्रवणता के नाम से भी जानते हैं। विभव प्रवणता, दूरी के सापेक्ष विभव, दूरी के सापेक्ष विभव पतन की, पतन मतलब माइनस, दर को विभव प्रवणता कहते हैं। और ये किसके बराबर होता है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बराबर होता है। अब यहाँ पर वैल्यू हम पुट करेंगे। अब यहाँ एक चीज़ और देखते हैं, जो सिग्मा है वो सिग्मा बराबर होता है क्यू अपान ए। पिछले क्लास में हमने पढ़ा भी था गौस के नियम के अनुप्रयोग में, सिग्मा बराबर क्यू अपान ए, एकांक क्षेत्रफल पर उपस्थित आवेश की मात्रा को आवेश का पृष्ठीय घनत्व कहते हैं, यानी सिग्मा।
तो यहाँ पर वैल्यू अगर जब हम पुट करेंगे ई की, ई की वैल्यू कितनी है, क्यू अपान ए, तो ये sigma upon epsilon naught into K, तो sigma upon epsilon naught into K और इंटू में क्या लिखा हुआ था, ये डी। अब सिग्मा की वैल्यू पुट करेंगे क्यू अपान ए, तो ए भी हर में है और इप्सिलॉन not के भी हर में है, तो दोनों एक साथ आ जाएंगे। तो ऊपर कौन बचा, केवल क्यू, और नीचे क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा ये वाला, और ये दोनों इप्सिलॉन not into के, और साथ में क्या था, डी। ये हमारा विभव निकल के आ गया। हमको चाहिए क्या, हमको चाहिए वैद्युत धारिता। तो वैद्युत धारिता, वैद्युत धारिता क्या होती है, ये किसी भी चालक द्वारा आवेश ग्रहण करने की क्षमता को बताता है, यानी कोई चालक कितना आवेश ग्रहण कर सकता है उसके बारे में बताता है। तो ये होता है C is equals to Q upon capital V। तो C is equals to Q upon capital V का मान हमने कितना निकाला है, Q upon A epsilon naught K और इंटू में क्या था यहाँ पर, डी था। इस क्यू से इस क्यू को कैंसिल कर देंगे तो ये एक बचा। अब ये कहाँ चला जाएगा, ऊपर, तो ऊपर जाएगा तो यहाँ पर सी की वैल्यू कितनी मिल जाएगी हमें, ए इप्सिलॉन not के, और नीचे क्या बचा, केवल डी। यही क्या हो जाएगी, धारिता, जो कि कितना आया है, A epsilon naught K upon D। और धारिता का मात्रक क्या होता है, फैरेड, कैपिटल एफ। अब इसमें क्या देखते हैं कि जो समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता आई है उसकी निर्भरता किस पर होती है। समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता की निर्भरता, ये भी क्वेश्चन साथ में पूछ लिया जाता है। तो इसमें सबसे पहला चीज़, जब सभी को कांस्टेंट मान लेंगे इप्सिलॉन not के और डी को, तो केवल बचेगा क्या, ए। तो एरिया बढ़ाने पर ये विद्युत धारिता भी बढ़ेगी, यानी प्लेटों का क्षेत्रफल बढ़ाया जाएगा तो विद्युत धारिता का मान भी बढ़ जाता है और घटाने पर घट जाता है। तो सी जो है वो समानुपाती है ए इस सूत्र से। और जो दूसरा नंबर आएगा वो क्या है, सी जो है वो समानुपाती क्या है, इप्सिलॉन not. Epsilon not क्या है, इप्सिलॉन not हमें बताता है कि जो वैद्युत बल रेखाएं होती हैं, जो वैद्युत क्षेत्र को प्रदर्शित करती हैं, वो कितनी दूर या कितनी पास हैं। इनके मध्य सघनता और विरलता को बताता है इप्सिलॉन not. तो ये वैद्युत क्षेत्र का मान बढ़ाने पर वैद्युत बल रेखाओं की संख्या बढ़ेगी और जिसके कारण इप्सिलॉन not का मान भी बढ़ेगा, तब सी का मान भी बढ़ जाएगा। और जो तीसरा है, वो है के, यानी बीच का माध्यम जब बढ़ाएंगे, के का मान परावैद्युतांक बढ़ाएंगे तो हमारी धारिता भी बढ़ जाएगी। ठीक है, कोई भी किसी भी आवेश द्वारा, किसी भी चालक द्वारा आवेश ज़्यादा ग्रहण किया जाएगा फिर। और सबसे लास्ट वाला बचा है वो है सी। अब इन सभी को कांस्टेंट मान करके केवल क्या मानेंगे, डी लेंगे और सी लेंगे, तो ऊपर क्या बच जाएगा, केवल वन, और नीचे कौन बचा, डी। तो सी व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा डी के, यानी जैसे जैसे हम दूरी बढ़ाएंगे, प्लेटों के मध्य दूरी बढ़ाएंगे तो विद्युत धारिता का मान घटेगा। ठीक है, तो दूरी प्लेटों के मध्य हम पास रखेंगे जिससे किसी भी चालक की विद्युत धारिता का मान बढ़ जाएगा, यानी जो चालक है वो ज़्यादा विद्युत आवेश को खींचेगा, विद्युत आवेश को ज़्यादा रखेगा। तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका रिवीजन आप कर लीजिए। इसका एक और डेरिवेशन है, जब इसके बीच में कोई एक परावैद्युत पट्टी रख दी जाए, जैसे हम कह सकते हैं दो समांतर प्लेट रखी गई हैं ऐसे संधारित्र और प्लेटें रखी गई हैं जो संधारित्र का निर्माण करती है। अब इनके बीच में हम एक किताब रख देंगे तो वो एक परावैद्युत पट्टी की भांति व्यवहार करेगा। तो ठीक है, इतना कर लीजिएगा, अगली क्लास में मिलते हैं। फिर।